तो गाईज अगर आप लोगों को XS Bank से Personal Loan लेना है तो आप लोगों हमारे मोबाइल के स्क्रीन पर देख पाएंगे कि मैं यहाँ पर लोगों ले चुका हूँ तो अगर आप लोगों को भी Personal Loan की जरुरत है एक्सिस बैंक से Personal Loan लेना चाहते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर मिलते हैं 25,000-40,000,000 रुपे तक का personal loan यहाँ से लोगों को provide करा जाती है चाहे आप लोग प्राइवेट जोब करते हैं या फिर आप लोग गौर्ड मेर्ड जोब करते हैं दोनों आदमियों को यहाँ पर loan amount दिया जाएगा कैसे loan के लिए apply वेगर करना हैं क्या interest होगा क्या charges है complete जनकारी के साथ आप लोगों को इस वीडियो में बताएं हैं अगर आप लोग loan लेना चाहते हैं access bank से personal loan तो इस वीडियो को आप लोग बीना skip किये जो है end तक देखिएगा तो गई सबसे पहले आप लोग आएंगे अपना browser में यहाँ पर search कर लेंगे access bank personal loan लिकर के अगर आप लोग search करेंगे तो आप लोग के सामने कुछे इस तरीके से इसका home बेज आएगा तो यहाँ पर आप लोगों को जो loan amount मिलेगा वो maximum यहाँ पर 40 लाग रुपे तक का loan दिया जाएगा जिसमें आप लोगों को 84 मंत का समय दिया जाएगा loan repayment के लिए interest rate की अगर बात करेगा इस तो यहाँ पर low interest rate जो है वो आप लोगों को लगा जाएगा starting में 10.99% per annum के हिसाब से होगा और online paperless process यहाँ पर जो होता है अब quick 30 second में आप लोग का loan जिवा यहाँ पर approval दे दिया जाता है तो loan apply करने से पहले इसका कुछ details आप लोगों को बताते हैं तो यहाँ पर maximum loan amount आप लोग को 40 लाग loan repayment समय की बात कर ले कम से कम 12 मंत ज्यादा से ज्यादा 84 मंत का समय मिलेगा loan repayment के लिए rate of interest की बात कर ले तो starting में 10.99% है processing fees आप तब का जो loan amount होगा उसका 2% यहाँ पर लगाए जाएंगे plus GST है नीचे की तरफ आएंगे तो no collateral है ठीक है simple easy online process में आप लोग को loan यहाँ पर दिया जाएगा eligibility and documents की अगर बात कर ले गाई तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे salary person है तो भी मिलेगा अगर आप लोग private job कहीं पर करते हैं तो भी आप लोगों को यहाँ पर loan दिया जाएगा अगर आप लोग government job करते हैं या फिर private job करते हैं दूनों आदमी को यहाँ पर loan दिया जाएगा minimum wage आप सब का कम से कम यहाँ पर 21 वर्स होना चाहिए और maximum यहाँ पर 60 वर्स होना चाहिए और monthly salary कम से कम आप लोग का 15,000 रुपए यहाँ पर होना चाहिए तो आप लोग loan के लिए eligible हैं और यहाँ पर documents की अगर बात कर लगाई तो आप सब का last 3 month का salary slip लगेगा bank statement ठीक है बाकि KYC document में आप सब के पास आधार pen card है तो यहाँ पर KYC इससे complete हो जाएंगे अगर आप लोग अपना loan को यहाँ पर calculate करना चाहते हैं तो minimum यहाँ पर 50,000 है maximum यहाँ पर 40,000,000 है तो जितना रासी आप लोग लेना चाहते हैं उतना रासी को यहाँ पर calculate करके check कर सकते हैं जैसे कि हम माल लिए कि यहाँ पर 54-80 को सेलेक्ट कर लिए हैं, rate of interest जो इस्टार्टिंग में उतना ही रहने देते हैं, 10-1 यहाँ पर 12-84 मन्त का समय मिलता है, तो हम यहाँ पर माल लिए कि 23 मन्त के लिए लोन लेते हैं, तो 10-1 हम यहाँ पर 23 मन्त के लिए सेलेक्ट कर लिए हैं, तो यहाँ पर आप लोग को बताया जाएगा कि आप सब का मन्त लिए जो इंस्टॉल्मेंट बनेगा, वो कितना आपका आगा है, यहाँ पर डीटिल्स में आप लोग को बता दिया जाएगा, तो आप लोग को बताया जाएगा कि आप सब का मन्त लिए इंस्टॉल्मेंट जो है, वो कितना बन सकता है, और इंट्रस्ट कितना लगेगा, टोटल कितना पिमेंट करना होगा, यहाँ पर डीटिल्स में आप लोग को बता दिया जाएगा, तो अगर गाज यहाँ पर आप लोग लोग को लेना चाहते हैं, तो कुल यहाँ पर चार श्टेप में आप लोग को जो है, वो लोग यहाँ यहाँ पर दे दिया जाएगा, अगर गाज यहाँ पर आप लोग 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 को लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप लोग को apply now का एक options मिलेगा इस वाले पे आप लोग जो है click करेंगे जैसे है इस वाले पे click करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस तरीके से बेदाएंगे अब यहाँ से आप लोग अपना loan को जो है वो apply कर चकते हैं तो यहाँ पर आप लोग को अपना मुवाइल नमबर फिल करना है तो वही नमबर फिल करेंगे जो नमबर आप सब के आधार कार्च लिंक है उसी नमबर को यहाँ पर फिल करना है और प्रोशिर वाले पर किलिक करेंगे मुवाइल नमबर फिल करने के बाद इस box में check mark करेंगे और प्रोसीर वाले पर किलिक करेंगे उसके बाद आप लोग के सामने अब कुछ इस परकार से page open होंगे तो यहाँ पर आप लोग को अपना आधार नंबर यहाँ पर fill करने है pen नंबर को आप लोग यहाँ पर fill करेंगे और उसके बाद यहाँ पर occupation type को select करेंगे अगर आप लोग कहीं पर job करते हैं तो salary वाले को self employee है तो self employee को आप लोग को tick करना है इसके बाद नीचे के तरफ आएंगे आने के बाद यहाँ पर कुछ termine condition है इसको आप लोग पर लेंगे इस box में check mark करेंगे और send OTP वाले पर आप लोग जो है click करेंगे तो हम यहाँ पर सभी details को fill कर लिए है send OTP वाले पर जो है click करेंगे फिर से आप सब कर यहाँ पर login होगा और उसके बाद आप सब के mobile number पर जो है एक OTP आएगा जो आधार से registered mobile number है उस number पर OTP आएगा अब उस OTP को आप लोगों को यहाँ पर डाल कर login है इस वाले पर आप लोगों को click करना है तो मेरा OTP आचुका है यहाँ पर डाल दिये है login वाले पर हम click करेंगे जैसे ही आप लोग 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 वाले पर click करेंगे उसके बाद उसके बाद आप लोग के सामने कुछ इस परकार से पेज़े आएंगे तो यहाँ उपर में आप लोग देख पाएंगे गाई सबसे पहले यहाँ पर परसुनल डीटियल होगा उसके बाद यहाँ पर लोन ओफर होगा जो है वो जामा कर दिया जाएगा तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कि हमारा फुल नेम यहाँ पर ओटोमेटिकली सेलेक्ट हो गिया है जो अधार पेन पर है डेटर बर्थ भी सेलेक्ट है करेंट कमपनी का नेम हमको यहाँ पर डानने है ठीक है लास्ट यहाँ पर देखेंगे मंतली सेलेरी यहाँ देना है बाकी यहाँ पर चूज सेलेरी बैंक अकाउंट हमारा जो सेलेरी आता है वो किस बैंक अकाउंट में आता है यहाँ पर चूज करेंगे उसके बाद गाज यहाँ पर communication address type को select करना है तो हमारा खुद का है तो owner वाले पर click करेंगे बाकी हमारे आधार pin पर जो address होगा वो यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेंगे ठीक है अगर यहाँ पर change करना चाहते हैं तो change communication है इस वाले पर click करेंगे और यहाँ पर आप लोग अपना address को जो है वो fill कर सकते हैं तो address line 1, address line 2 और यहाँ पर landmark डालेंगे, pin को डालेंगे, city state automatically select होगा और यहाँ पर आप लोग को address type को select करना होगा क्या आप सब का कुद का है या फिर आप किसी प्रेंट में रहते हैं या फिर आगर है या फिर रेंट पर आते हैं अपने हिसाफ से यहाँ पर select करेंगे ठीक है इस box में check mark करेंगे और save वाले पर जो है आप लोग क्लिक करेंगे तो हमारा same ही है नीचे आने के बाद आप लोगों को इस दोनों box में यहाँ पर check mark करना है और view loan offer है इस वाले पर आप लोगों को click करना है तो हम यहाँ पर सभी चीज़ को complete कर लिए है view loan offer है इस वाले पर click करेंगे उसके बाद processing में रहेगा अगर आप सब के लिए कोई loan offer होगा तो यह screen पढ़ाएगा तो यहाँ पर आप लोग अपने piece को cut या refresh नहीं करेंगे कुछ समय यहाँ पर आप लोग wait कर लेंगे तो उसके बाद का जो भी loan offer होगा आप सब के screen पढ़ा जाएगा तो आप लोग अपने हिसाब से amount को यहाँ पर select कर लेंगे जितना amount आप लेना चाहते हैं जितने month के लिए लेना चाहते हैं वो month को आप लोगों को select करना होगा तो बाकि आप सब को पूरा loan का details यहाँ पर बता दिया जाएगा ठीक है कि आप सब का interest क्या है processing charge क्या है bank account में कितना आएगा सारा कुछ दिखाया जाएगा उसके बाद आप सब यहाँ पर अपना bank account को add करेंगे और उसके बाद पैसा जो है वो आप सब के bank account में जमा कर दिया जाएगा आप सब कोई loan offer होगा तो इस screen पर होगा उसके बाद आप सब अपना loan amount को choose करेंगे टेनवर को choose करेंगे bank account एड करेंगे और पैसा सीधा आप सब के bank account में जो है वो credit कर दिया जाएगा तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर एक्सिस bank से personal loan ले सकते हैं अच्छा लगे तो इस video को like कर दीजेगा और साथ ही अगर आप सब channel पर नए थे तो channel को subscribe जरूर कर लेंगे मिलते हैं next video में new topic के साथ